यदि आप Umangaype में Login करना चाहते हैं तो फिर आप इस वीडियो को देखकर Umangaype में बहुत आसान तरीके से Login कर सकते हैं Umangaype में Login करने के लिए सबसे पहले आप Umangaype पोपिन कर लेंगे Umangaype कोपिन करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेश न जराएगा देखिए यहाँ पर आपसन है लॉग इन का या फिर आपको देखिए यहाँ पर प्रोफाइल का आइकन बना हुआ इस पर क्लिक करेंगे तब भी आपको यह आइकन मिल जाएगा देखिए यहाँ पर प्रोफाइल के आइकन पर क्लिक करेंगे फाइल के आइकन पर क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पर लॉग इन का उपसन आ गया है लॉग इन के आपसन पर क्लिक करेंगे लॉग इन के आपसन क्लिक करने के बाद आपके साबने कुछ ऐसा इंटरपेश नहीं जरायेगा यहाँ पर mobile number एंटर करेंगे और यहाँ पर अपने उमंग एब के यम पिन को इंटर करेंगे जो आपने उमंग एब को रेइस्टर करते वक बनाया था यदि आपको अपने उमंग एब का पिन नहीं मालूम है तो यहाँ पर देखिए फारवाट पिन पर क्लिक करके आप अपने यम पिन को फारवाट भी कर सकते हैं या फिर आप देखिए आप लॉग इन विद ओटीप का अपसर नहीं इस पर क्लिक करके भी आप उमंग एब में लॉग इन कर सकते हैं चलिए यहाँ पर पहले मुबाइल नंबर को उटर कर लेते हैं मुबाइल नंबर को उटर करने के बाद चलिए यहाँ से हम लॉग इन विद ओटीप के आपसर पर क्लिक करके लॉग इन कर लेते हैं यहाँ पर login with OTP के आपसर पर क्लिक करेंगे login with OTP के आपसर पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपसर आ गया है send OTP send OTP के आपसर पर क्लिक करेंगे send OTP के आपसर पर क्लिक करने के बाद आपके mobile number बर एक OTP आएगा और यह automatic verify हो जाएगा वेरिफाई के आपको क्लिक करने के बाद आप उमंग एब में सक्सेजफुल लोग इन हो जाएंगे अब देखिए यहाँ पर प्रॉफाईल के आईकन के क्लिक करने के बाद my profile पर क्लिक करने के बाद यहां से अपने Among Gap के pin को बना सकने हैं तो चलिए यहां पर हम जो अपना pin बनाना चाहते हैं उसको यहां पर इंटर कर लेते हैं और उसी pin को यहां पर दोबारा रिंटर कर लेंगे confirm pin में और उसके बाद देखिए आपर next का option है next के option के अपन क्लिक कर देंगे next के आपने क्लिक करने के बाद आपके Among Gap का pin भी बन जाएगा और उसके बाद देखिए आपर profile में आपसा है एडिट का इडिट के आपसा क्लिक करेंगे इडिट के आपसा क्लिक करने के बाद यहां से अपने profile को भी लगा सकते हैं यहां पर अपना नाम इंटर कर सकते हैं अपने आपने gender select करेंगे और यहां पर अपना data birth यहां पर qualification, occupation, state आपका कौन सा है district कौन सा है और यहां पर अपना address आपकर करेंगे उसके बाद यहां पर save का option save के आपको क्लिक कर देंगे तो फिर आपका profile बन जाएगा इस तरीके से आपने उमंग गयप में login हो सकते हैं पासवर्ड को भी बना सकते हैं और प्रोफाइल की setting कर सकते हैं आई ओप आपके वीडियो अलफुल लगी हो अगर आपके वीडियो अलफुल लगी हो